You are watching serialsiyapaa. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, हमें फेसबुक पर फॉलो कीजिए फॉर मोर एंटरटेनिंग अपडेट्स। भाई अनुपमा के आज रात के एपिसोड में जय मेघा से पूछेगा कि तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो। मेघा कहेगी कि पता नहीं क्यों अचानक से आद्या का जो बिहेवियर है वो चेंज हो गया है। जय उसे कंसोल करने की कोशिश करेगा। मेघा डिसाइड करेगी कि हम दूसरे शहर में शिफ्ट हो जाएंगे। जय कहता है लेकिन हम इतनी रात को कहाँ जाएंगे। मेघा जय से कहती है कि हम फार्म हाउस चलें। तभी जय कहता है मेघा तुम सिर्फ ओवर थिंकिंग कर रही हो। मेघा कहती है मेरे इंट्यूशंस कभी गलत नहीं होते। वो कहती है कि आध्या को अपने बैग्स वापस चाहिए, आध्या शौक है। तभी यहाँ पर मेघा उससे कहती है कि नहीं, हम फार्म हाउस जा रहे हैं और आध्या काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ है। अनुपमा थोड़ा सा बेहोशी फील करती है। वो डिसाइड करती है कि वो अनुज के बर्थडे पर सरप्राइज़ करेगी। आध्या सोचती है कि अगर मैं चली गई तो मम्मा मुझे कैसे ढूंढेंगी। तभी वो प्लान बनाती है और मेघा का टेंशन डाइवर्ट करती है। आध्या मेघा से कहती है कि क्या आप जन्माष्टमी सेलिब्रेशन के बाद मुझे ले जा सकती हैं। मेघा डिसाइड करती है कि ठीक है, वो आध्या की डिमांड पूरी करेगी। अनुपमा मेघा के घर पहुंचती है। वो डाउट करती है कि मेघा ने कहीं आध्या को छुपाया है और अब अनुपमा बेचैन है। वनराज लीला से कहता है कि आप मीनू के लिए कोई परफेक्ट मैच ढूंढिए। लीला वनराज से कहती है तू इतनी जल्दबाजी में क्यों है। वनराज कहता है कि मीनू मेरी जिम्मेदारी है। वो कहता है कि मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। वनराज डिसाइड करता है कि वो एक बहुत अच्छा और बड़ा घर ढूंढेगा मीनू के लिए। वो देखता है मीनू और सागर को और बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाता है। यहाँ पर मेघा आदित्य मेघा पूछती है आध्या से कि तुम ब्रेकफास्ट कैसे कर सकती हो बिना कोई ड्रामे के। अनुपमा भगवान से प्रार्थना करते हैं कि बस आध्या को मिलवा दे। आध्या भगवान से प्रे करती है कि उसे अनुज और अनुपमा से मिलवा दे। वो डिसाइड करती है कि वो कोई हिंट छोड़ेगी अनुपमा के लिए। अनुपमा मेघा के घर आती है। मेघा आध्या को छुपा देती है। आध्या यहाँ पर सोचती है कि वो कैसे जो अनुपमा है उसे अपनी शक्ल दिखाए। अनुपमा काफ़ी ज़्यादा स्टंड है मेघा और जय को देख कर के कि वो कैसे इतने अंदाज में लौट रहे हैं। तभी वो एक एक्सक्यूज़ बनाती है मेघा के घर में घुसने के लिए। अनुपमा आध्या को ढूंढती है। आध्या अनुपमा से मिलने की कोशिश करती है। मेघा अनुपमा से कहती है कि क्या हम हॉस्पिटल चलें अगर तुम्हें ठीक नहीं लग रहा तो। अनुपमा भगवान से प्रार्थना करती है कि कोई तो हिंट दीजिए कि आध्या यहाँ है। आध्या यहाँ पर देखती है कि मेघा ने दरवाजे को लॉक कर दिया है। तभी वो अनुपमा को देख कर के काफ़ी ज़्यादा स्टंड है। आध्या यहाँ पर अनुपमा से कहती है कि नहीं नहीं मुझे बिल्कुल भी बुलाना मत, और वो उसे अपनी शक्ल दिखाती है। मेधा अनुपमा से कहती है चलिए अब जाइए। अनुपमा खुश है कि उसने आध्या को ढूंढ लिया। आध्या भी हैप्पी है कि अनुपमा ने उसे ढूंढ लिया। वो सोचती है कि बस अब मैं आज़ाद हो जाऊंगी। अनुपमा सोचती है कि आखिर Megha कहीं टॉर्चर तो नहीं करती, तभी वो प्लान बनाती है Adhya को बचाने का। Adhya बहुत ज़्यादा डर में है कि Megha इतनी ज़्यादा पॉजेसिव उसके लिए हो रही है, कहीं वो Anupmaa को हार्म ना कर दे। Anupmaa डिसाइड करती है कि वो अनुज के बर्थडे पर अनुज को सरप्राइज़ देगी Adhya. यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। अब देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि आखिर कैसे शो की कहानी आगे बढ़ती है। वेल फिलहाल तो ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, साथ ही फेसबुक पेज को हमें फॉलो कीजिए।